आज से मैं आपके लिए पर्यावरण और पारिस्थितिकी को एक विषय के रूप में प्रारंभ कर रहा हूँ। चूँकि ये भूगोल की ही एक शाखा है पर्यावरण और पारिस्थितिकी, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आपको मैं रुचिकर रूप में इस विषय को प्रस्तुत करूंगा ताकि आपके लिए आनंददायक होगा और पढ़ने में मज़ा भी आएगा और समझ में भी पर्यावरण के प्रति आपकी वृद्धि होगी। तो आज पहला जो चैप्टर है उसका नाम है पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिक तंत्र। पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिक तंत्र। आमतौर पे हम जब इसे पढ़ना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने एक परिभाषा आ जाता है, बड़ा ही लंबी होता है, लंबा चौड़ा होता है। वो परिभाषा हमें शुरुआत में ही इस विषय को बोझिल बना देता है, है ना। किसी भी किताब को खोलेंगे शुरुआती पैरा में ही एक बड़ा लंबा चौड़ा परिभाषा आता है। इवन तीन चार विद्वानों के परिभाषा दिए गए हैं, जैसे लगता है कि परिभाषा को लेकर लड़ाई छिड़ी हुई है, जबकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से परिभाषा का महत्व नहीं है। वैसे भी परिभाषा का महत्व तभी है जब विषय को आप समझ जाएं। अगर विषय को नहीं समझ पाए हैं तो ऐसी परिभाषा किस काम की। तो सबसे पहले मेरा मकसद है कि इस विषय को, पारिस्थितिक तंत्र को आपको समझा दूं। Ecosystem, इसका अपना एक सिस्टम है, आप सिस्टम को समझ जाइए। Ecosystem है ये। जब आप इस सिस्टम को समझ जाएंगे तो परिभाषा आप स्वयं से गढ़ लेंगे, तैयार कर लेंगे, है ना। परिभाषा के रूप में कहें तो पारिस्थितिक तंत्र की परिभाषा तो बड़ी लंबी चौड़ी है, है ना, Ecosystem की। पारिस्थितिक तंत्र भूतल पर एक निश्चित इकाई या एक निश्चित क्षेत्रफल धारण करने वाली क्रियाशील इकाई है। पारिस्थितिक तंत्र, देखिए अभी कितना बोरिंग लग रहा है शुरुआत में ही। पारिस्थितिक तंत्र भूतल पर एक निश्चित क्षेत्रफल धारण करने वाली क्रियाशील इकाई है जिसके अंतर्गत समस्त जीवित जीव परस्पर यानी आपस में और भौतिक पर्यावरण के साथ इस प्रकार घनिष्ठ रूप से क्रियाशील रहते हैं कि तंत्र के अंदर ऊर्जा के प्रवाह द्वारा सुनिश्चित पोषण संरचना, जैव विविधता, खनिज चक्र और जल चक्र इत्यादि का आविर्भाव होता है, उत्पन्न होता है। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, तंत्र के भीतर ऊर्जा का प्रवाह होता है। ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है, थोड़ा बहुत तो आप जानते होंगे, है ना। घास पत्ते को शाकाहारी जीव खाता है, शाकाहारी जीव को मांसाहारी खाता है, मांसाहारी जीव को उच्च श्रेणी का मांसाहारी खाता है और इन सबको सर्वाहारी खा जाता है, यानी मनुष्य। तो ऊर्जा का प्रवाह होता है तंत्र के भीतर। इस ऊर्जा के प्रवाह द्वारा खनिज चक्र का आविर्भाव होता है। खनिज चक्र का आविर्भाव कैसे होता है, आराम से समझेंगे अभी। तो आपने देखा कि तंत्र के भीतर ऊर्जा के प्रवाह के माध्यम से खनिज चक्र, जल चक्र, पोषण संरचना का आविर्भाव हो रहा है, है ना। और इसके माध्यम से खनिज पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता में वृद्धि होती है। ये प्रवाह जितना ही तीव्र होगा और जितना ही जटिल होगा, चाहे खनिज का प्रवाह हो, चाहे ऊर्जा का प्रवाह हो, चाहे पोषण स्तर हो, पोषण स्तर जितना ही लंबा होगा उतना ही जैव विविधता में वृद्धि होती चली जाती है। तो कुछ कुछ अंदाजा तो आपने लगा लिया होगा कि पारिस्थितिक तंत्र होता क्या है, यानी इसमें जीवित जीवों का परस्पर और भौतिक पर्यावरण के साथ एक संगठित संबंध होता है।
पारिस्थितिकी और पारिस्थितिक तंत्र। पारिस्थितिकी यानी Ecology, लॉजी का मतलब होता है कि वो विज्ञान की कोई शाखा है जिसके अंतर्गत हम किसी क्षेत्र का अध्ययन करते हैं। लॉजी मतलब विज्ञान की कोई शाखा है जिसके अंतर्गत हम किसी क्षेत्र का अध्ययन करते हैं, यानी पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन ही क्या है? Ecology है। Ecosystem का अध्ययन Ecology है, यानी Ecology का हम अध्ययन नहीं करेंगे, Ecology तो अध्ययन का क्षेत्र हो गया, हम अध्ययन करेंगे Ecosystem का, है ना। तो Ecology शब्द का सबसे पहले प्रयोग अर्नेस्ट हैकेल ने अठारह सौ उनहत्तर में किया था, 1869 में। क्लियर? उन्होंने जिस शब्द का प्रयोग किया था वो Ecology नहीं था बल्कि ओइकोलॉजी था। यहां पे लिखा हुआ है, उन्होंने जिस शब्द का प्रयोग किया था वो ओइकोलॉजी था। अर्नेस्ट हैकल ने ही सबसे पहले Ecology यानी पारिस्थितिकी की परिभाषा भी गढ़ी थी। उन्होंने बताया, परिभाषा में क्या बताया था कि वातावरण और जैविक समुदायों के मध्य पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को ही, जैविक समुदायों और भौतिक और भौतिक पर्यावरण के मध्य संबंधों के अध्ययन को ही Ecology कहते हैं, यानी पारिस्थितिकी कहते हैं। बस ये दो लाइन का था। अब आते हैं पारिस्थितिक तंत्र पर। जहां Ecology शब्द सबसे पहले अर्नेस्ट हैकेल ने गढ़ा था, वहीं Ecosystem शब्द सबसे पहले 1935 में एजी टॉन्सले ने गढ़ा था, है ना। एजी टॉन्सले ने पारिस्थितिक तंत्र की सबसे पहले परिभाषा दी। पारिस्थितिकी की परिभाषा सबसे पहले अर्नेस्ट हैकेल ने और पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा सबसे पहले एजी टॉन्सले ने लिखी थी। ये ऐसे सवाल हैं जो बार-बार तमाम परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपके काम के हैं। तो हम फिर से परिभाषा पर नहीं आना चाहेंगे, बस इतना ही बताएंगे कि जहां पारिस्थितिकी विज्ञान की एक शाखा है, पारिस्थितिकी क्या है? विज्ञान की एक शाखा है जिसके अंतर्गत Ecosystem का अध्ययन किया जाता है, पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन किया जाता है। जबकि, जबकि पारिस्थितिक तंत्र विज्ञान की शाखा नहीं है, ये धरातल पर एक निश्चित क्षेत्र धारण करने वाली क्रियाशील इकाई है, है ना। पारिस्थितिक तंत्र धरातल पर एक निश्चित क्षेत्र धारण करने वाली क्रियाशील इकाई है। पारिस्थितिक तंत्र की तीन चार परिभाषाएं देख लेते हैं, धीरे धीरे सुलझाएंगे। अभी आपको पूरी तरह से, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको पारिस्थितिक तंत्र समझ में आएगा, लेकिन धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। विशेषताएं आपसे मुख्य परीक्षा में भी पूछी जा सकती हैं, ये सभी प्री कम मेंस को ध्यान में रखकर है। ओके, तो पारिस्थितिक तंत्र की पहली विशेषता क्या है? पारिस्थितिक तंत्र भूतल पर यानी धरातल पर एक निश्चित क्षेत्र धारण करने वाली इकाई है जिसके अंतर्गत समस्त जीवित जीव परस्पर और भौतिक पर्यावरण के साथ घनिष्ठ रूप से क्रियाशील रहते हैं। ये पहला पॉइंट का विस्तार कर दिया मैंने। दूसरा पॉइंट, पारिस्थितिक तंत्र की संरचना में तीन संघटक होते हैं, यानी तीन घटक होते हैं, कंपोनेंट्स। ये तीनों कौन कौन से हैं? जैविक संघटक यानी बायोटिक कंपोनेंट, अजैविक या भौतिक संघटक यानी अबायोटिक और फिजिकल कंपोनेंट, और तीसरा होता है ऊर्जा संघटक यानी एनर्जी कंपोनेंट। अब पारिस्थितिक तंत्र के इन्हीं तीनों घटकों का हमें अध्ययन विस्तृत रूप में करना है। जितने अच्छे से हम पारिस्थितिक तंत्र के इन तीनों घटकों को समझेंगे उतना ही पारिस्थितिक तंत्र को बेहतर रूप में समझ पाएंगे, क्योंकि पारिस्थितिक तंत्र इन्हीं तीनों के मध्य आपसी संबंधों का अध्ययन है। लेकिन अभी हम विशेषताएं देख रहे हैं तो कुछ और विशेषताएं देख लेते हैं। तीसरी विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र का मुख्य चालक बल सौर ऊर्जा है, सूर्य का प्रकाश है। अगर सूर्य का प्रकाश नहीं होता तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा नहीं होती, न ही पौधे होते, न पौधों को खाने वाले शाकाहारी होते, न शाकाहारी को खाने वाले मांसाहारी होते, न मांसाहारी को खाने वाले उच्च मांसाहारी होते। उच्च मांसाहारी वो होते हैं जो शाकाहारियों को भी खा जाते हैं और मांसाहारियों को भी। तो पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा यानी पारिस्थितिक तंत्र में कुछ जैव भार है, कुछ जैविक पदार्थ है। आप देख रहे हैं पौधों के रूप में, शाकाहारियों के रूप में, मांसाहारियों के रूप में जो भी चीजें श्वसन कर रही हैं, जिनमें गति है, जो श्वसन कर रही हैं, ये सभी जैविक पदार्थों से बनी है, तो ये जैवभार कहते हैं इसको। तो पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा दिखाई दे रही है, इसकी ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सूर्य प्रकाश है, सौर ऊर्जा है। सूर्य ही पूरे पारिस्थितिक तंत्र को चालित करता है। ये पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा का मुख्य चालक बल है, यानी पारिस्थितिक तंत्र की क्रियाशीलता का मुख्य कारण क्या है? सौर ऊर्जा है। और पारिस्थितिक तंत्र में इस सौर ऊर्जा का प्रवेश कैसे होता है? ऐसे तो हमें डायरेक्ट धूप मिलता है, लेकिन क्या हम धूप से खाना बना सकते हैं? नहीं। हमारे ऊपर हम ठंडी में दिन भर बैठ के धूप लेते हैं, तो क्या हम धूप से खाना बना लेते हैं अपने लिए? नहीं। हम आहार के लिए वनस्पतियों पर निर्भर करते हैं या दूसरे जीवों पर निर्भर करते हैं। अगर हम मांसाहारी हैं तो हम अंडा खाएंगे, मीट खाएंगे, मछली खाएंगे, आलू गोभी, पत्ता गोभी, यानी हम सूर्य के प्रकाश से डायरेक्ट अपना भोजन नहीं बना पाते हैं। इसका मतलब है कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश हमारे द्वारा नहीं होता है, जीव जंतुओं के द्वारा नहीं होता है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश, इस ऊर्जा का प्रवेश हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से होता है, जिन्हें प्राथमिक उत्पादक कहते हैं। यानी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उत्पादक कौन है? यही हरी पत्ती वाले पौधे हैं जो तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश को संभव बनाते हैं। कैसे? हरी पत्ती वाले जो पौधे होते हैं जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, हिंदी में पर्णहरिम बोलते हैं, पर्णहरिम युक्त जो हरी पत्ती वाले पौधे होते हैं वो सूर्य प्रकाश को, सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में तब्दील करके अपने लिए भोजन का निर्माण करते हैं, अर्थात जैविक पदार्थों का निर्माण करते हैं। ये पूरी की पूरी जो पेड़ पौधे या वनस्पति है वो पूरा का पूरा क्या है? इतना मोटा उसका तना होता है, उसमें कुछ फल लटके रहते हैं, उसका जड़ होता है, वो सारा का सारा जैविक पदार्थ है, उसी को हम भोजन कह रहे हैं।
तो हरी पत्ती वाले पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करके अपने लिए जैविक पदार्थ अर्थात भोजन का निर्माण करते हैं। यानी पूरे पारिस्थितिक तंत्र में यही एकमात्र वर्ग है हरे पत्ते वाले पौधे। पूरे तंत्र में यही एकमात्र वर्ग है जो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित करके अपने लिए स्वयं भोजन निर्मित करता है। इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? स्वपोषित कहते हैं। स्वपोषित, अपना आहार स्वयं बनाते हैं, इसलिए इन्हें हम स्वपोषित कहते हैं। तो आपने समझा कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का कारण क्या है? पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा का कारण सूर्य है और इस ऊर्जा का प्रवेश हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से होता है। पारिस्थितिक तंत्र के कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स ऑफ Ecosystem, पारिस्थितिक तंत्र के संघटक। पहले ही बताया विशेषता के अंतर्गत के तीन संघटक होते हैं, तीन कंपोनेंट्स। कौन कौन से? Biotic, abiotic and energy component. सबसे पहले हम पढ़ेंगे बायोटिक कंपोनेंट यानी जैविक संघटक के बारे में। अच्छे से इसको समझते हैं जैविक संघटकों को। पारिस्थितिक तंत्र में तीन तरह के जैविक संघटक होते हैं। इसके अंतर्गत तीन तरह के जैविक संघटक होते हैं। इसमें हरी पत्ती वाले पौधों को शामिल करते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जैविक संघटकों के अंतर्गत सबसे पहले हरी पत्ती वाले पौधों को शामिल करते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। दूसरे स्तर पर इसमें मानव समेत जब सभी जीव जंतुओं को शामिल करते हैं जो अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से हरी पत्ती वाले पौधों पर निर्भर करते हैं। दूसरे स्तर पर जैविक संघटक के अंतर्गत मानव समेत सभी जीव जंतुओं को शामिल करते हैं जो अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से हरी पत्ती वाले पौधों पर निर्भर करते हैं। और तीसरे स्तर पर सूक्ष्म जीवों को शामिल करते हैं। सूक्ष्म जीव जो इन दोनों के मृत हो जाने पर सड़ा गलाकर वियोजित कर देते हैं और फिर से मिट्टी में मिला देते हैं। तीसरे स्तर पर सूक्ष्म जीवों को शामिल करते हैं जो मृत वनस्पतियों और जीव जंतुओं को वियोजित कर सड़ा गलाकर वियोजित करते हैं, उनको सरल पदार्थों में तोड़ते हैं और फिर से मिट्टी में मिला देते हैं। इन्हें हम अपघटक कहते हैं। तो कार्यों के आधार पर यानी हमने समझा कि जैविक संघटक के अंतर्गत हरी पत्ती वाले पौधे, मानव समेत सभी जीव जंतु और सूक्ष्म जीव यानी बैक्टीरिया और कवक आते हैं। इसके अंतर्गत सूक्ष्म जीवों को शामिल करते हैं। कार्यों के आधार पर इन्हें क्रमशः उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक कहा जाता है। कार्यों के आधार पर इन्हें क्रमशः उत्पादक, ये उत्पादक है, ये उपभोक्ता है, ये उत्पादक नहीं होता, ये उपभोक्ता होता है। ये केवल इनका उपभोग करता है, चाहे प्रत्यक्ष रूप से करे चाहे परोक्ष रूप से करे, तो ये उपभोक्ता होता है और ये अपघटक होता है, यानी मृत चीजों का अपघटन कर देता है, उनको फिर से सरल पदार्थों में तोड़ देता है। कैसे सरल पदार्थों में तोड़ता है, इसकी व्याख्या आगे की जाएगी अच्छे से। सबसे पहले हम लेते हैं उत्पादकों को। उत्पादक, उत्पादकों के अंतर्गत हरी पत्ती वाले पौधों को शामिल किया जाता है, जो सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में, यानी जो सौर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करके अपने लिए जैविक पदार्थ अर्थात आहार का निर्माण करते हैं और इस आहार का उपयोग वो अपने वृद्धि विकास के लिए तो करते हैं। जैसे पौधे सूर्य प्रकाश से अपने लिए आहार का निर्माण क्या करते हैं भाई, कार्बोहाइड्रेट बनता है, वसा बनता है, प्रोटीन बनता है, है ना, पौधों में पाया जाता है। तो ग्लूकोज के विभिन्न तरह के जो रूप होते हैं, है ना, पौधों में पाए जाते हैं, जैसे ग्लूकोज के रूप वसा, कार्बोहाइड्रेट और भी बहुत से जटिल ग्लूकोज यौगिक होते हैं। अब इसमें नाम जैसे स्टार्च, हाँ स्टार्च हो गया जो लकड़ियों में और आलू में पाया जाता है। तो ग्लूकोज के जो जटिल यौगिक होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, वसा, स्टार्च, एवरीथिंग, प्रोटीन, जो भी पौधों में संचित होता है वो सब क्या है, कार्बनिक यौगिक है। कार्बनिक यौगिक मतलब जैविक पदार्थ, उसे हम कार्बनिक यौगिक भी कहते हैं। तो जैविक पदार्थ, तो ये सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करके अपने लिए जैविक पदार्थ का निर्माण करते हैं, यानी आहार का निर्माण करते हैं। और इस जैविक पदार्थ यानी आहार का निर्माण वो अपनी वृद्धि विकास के लिए तो करते ही हैं पौधे, और साथ में दूसरे जीवों को भी भोजन उपलब्ध कराते हैं। इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं, यानी अपना भोजन स्वयं निर्मित करते हैं, इसलिए इन्हें हम उत्पादक कहते हैं। क्लियर? तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से ही संभव हो पाता है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश यानी सौर ऊर्जा का प्रवेश हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से संभव हो पाता है। अगर हरी पत्ती वाले पौधे नहीं होते जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है तो तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश नहीं हो पाता और न ही इतनी सारी जैव विविधता पाई जाती है। हम एक वर्ड यूज करते हैं बायोडायवर्सिटी। बायोडायवर्सिटी क्यों है? क्योंकि तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश संभव है। अगर तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश ही नहीं संभव हो पाता तो क्या इतनी सारी जैव विविधता पाई जाती? जीवों जंतुओं की इतनी सारी प्रजातियां पाई जाती? नहीं पाई जाती। जीवों जंतुओं की इतनी सारी प्रजातियां इसलिए निर्भर हैं क्योंकि खाने के लिए पदार्थ है, भोजन है, और भोजन क्या है? पौधे हैं। प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से उनके लिए भोजन ही, सॉरी पौधे ही भोजन होते हैं। तो और पौधे ही पारिस्थितिक तंत्र में सौर ऊर्जा को प्रवेश को संभव बनाते हैं। यही एकमात्र वर्ग है, यानी हरी पत्ती वाले पौधों की बात की जा रही है। तंत्र में यही एकमात्र वर्ग है जो ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्तित करके अपने लिए आहार बनाता है, इसलिए अपने लिए अपना भोजन स्वयं बनाता है। ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्तित करके अपना भोजन स्वयं बनाता है, इसलिए इसे हम स्वपोषित भी कहते हैं, है ना। पौधों को हम स्वपोषित कहते हैं।
इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल अथवा पर्णहरिम युक्त जितने भी पौधे होते हैं वे सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देते हैं। सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल को ग्लूकोज में परिवर्तित करके अपने लिए आहार बनाते हैं और इसी आहार का उपयोग वो अपनी वृद्धि विकास के लिए करते हैं और दूसरे जीवों के लिए भी सुलभ बनाते हैं। उपभोक्ता, अभी तक हमने उत्पादक यानी हरी पत्ती वाले पौधों को समझा, अब हम उपभोक्ताओं को समझेंगे। उपभोक्ता के अंतर्गत मानव समेत सभी जीव जंतुओं को शामिल किया जाता है जो अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादकों पर निर्भर करते हैं, उन्हें हम प्राथमिक उत्पादक कहते हैं। तो ये उन सभी जीव जंतु, मानव समेत सभी जीव जंतुओं को उपभोक्ता के अंतर्गत शामिल किया जाता है जो अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादकों अर्थात स्वपोषितों पर निर्भर करते हैं। इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? उपभोक्ता कहते हैं। उपभोक्ता या परपोषित भी नहीं कहते हैं। परपोषित, ये पौधे स्वपोषित हैं और उपभोक्ता क्या है? परपोषित हैं। इनका जो संबंध होता है उत्पादक और उपभोक्ता को इस तरह से होता है। ये किस तरह से प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से संबंधित होते हैं? ये सभी उपभोक्ता प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादकों पर ही अपने भोजन के लिए निर्भर करते हैं। कैसे? हरी पत्ती वाले पौधों को मानव खा जाता है तो ये तो प्रत्यक्ष संबंध है, प्रत्यक्ष रूप से निर्भर करता है। फिर बकरी खा जाती है, ये पहले श्रेणी में जो भी लिखा हुआ है ये प्रत्यक्ष रूप से हरी पत्ती वाले पौधों पर निर्भर करते हैं। लेकिन ये दूसरे कॉलम में जो जिन मानव समेत जिन जीवों का नाम लिखा हुआ है ये अप्रत्यक्ष रूप से भी इस पर निर्भर करते हैं। जैसे बकरी को मानव खा जाता है तो एक तरह से मानव अप्रत्यक्ष रूप से हरी पौधों पर निर्भर है। चूहे को सांप खा जाता है, सांप को बाज खा जाता है, इसलिए अगर हरी पत्ती वाले पौधे नहीं होते तो बाज नहीं होता। यानी जैव विविधता में वृद्धि भी किसके चलते होती है? हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से, जो तंत्र में सौर ऊर्जा के प्रवेश को संभव बनाते हैं। यही ऊर्जा संचित होती है और यही ऊर्जा अलग-अलग पोषण स्तर के जीवों में पहुंचती है। आप देख पा रहे हैं, तो सभी प्राथमिक उत्पादकों पर ही निर्भर हैं। ये जितने हैं उपभोक्ता के अंतर्गत, ये सभी उपभोक्ता प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से प्राथमिक उत्पादकों पर ही निर्भर करते हैं। वास्तव में यहाँ एक चीज और समझने की है, वास्तव में उत्पादकों और उपभोक्ताओं के माध्यम से पारिस्थितिक तंत्र में एक खाद्य श्रृंखला का आविर्भाव होता है, खाद्य श्रृंखला उत्पन्न होती है। उत्पादकों और उपभोक्ताओं के पारस्परिक संबंधों के चलते पारिस्थितिकी तंत्र में एक खाद्य श्रृंखला उत्पन्न होती है, जिसमें ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, जिसमें एक दिशा में ऊर्जा का प्रवाह होता है। सौर ऊर्जा यहाँ थी, पहले सौर ऊर्जा को इसने रासायनिक ऊर्जा में बदला, वो ऊर्जा कहाँ आ गई? मानव, बकरी, चूहा, हिरन में आ गई। फिर इनको ये ऊर्जा कहाँ पे आ गई? मानव, सांप और शेर में आ गई, और अंत में ये बाज में आ गई। तो आप देख रहे हैं कि ऊर्जा का एक दिशा में प्रवाह हो रहा है।
हो रहा है ना? यानी जो ऊर्जा पहले सूर्य में थी वो सूर्य की ऊर्जा हरी पत्ती वाले पौधों में आई, फिर चूहे में आई, फिर सांप में आ गई, फिर बाज में आ गई। तो आपने क्या समझा कि इस तरह से उत्पादकों और उपभोक्ताओं के पारस्परिक संबंधों के चलते पारिस्थितिक तंत्र में एक खाद्य श्रृंखला का आविर्भाव होता है और इस खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है, यानी एक दिशा में प्रवाह होता है। इस चीज को थोड़ा और डिफाइन करने की जरूरत है। आइए क्लेरिफाई करते हैं इसको। सूर्य है, सूर्य से सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। ये सनलाइट आ रहा है, हरी पत्ती वाले पौधे से रासायनिक ऊर्जा में बदल दिए, हरी पत्ती वाले पौधों को शाकाहारी जंतु खा लिए, फिर मांसाहारी खा लिए। इस तरह से ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है। ऊर्जा का प्रवाह पोषण स्तर एक से पोषण स्तर दो, पोषण ये अलग अलग पोषण स्तर है। ऊर्जा का प्रवाह आप देख रहे हैं पोषण स्तर एक से पोषण स्तर दो, पोषण स्तर तीन, पोषण स्तर चार, यानी सर्वाहारी सबसे ऊपर आ जाएगा। तो अलग अलग पोषण स्तरों में होता जा रहा है ऊर्जा का प्रवाह, हो रहा है ना, यानी ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह है। ये सभी श्वसन कर रहे हैं, ये सभी श्वसन कर रहे हैं, पेड़ पौधे श्वसन करते हैं, जीव जंतु श्वसन करते हैं, उच्च मांसाहारी श्वसन करते हैं, मनुष्य भी श्वसन करता है। हम श्वसन करते हैं तो क्या जलता है? हमारी कोशिकाओं में जो वसा है, हमारी कोशिकाओं में कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, प्रोटीन है। इसीलिए कहते हैं कि चावल खाओ या ऐसे पदार्थ खाओ जिनमें कार्बोहाइड्रेट हो। अगर कार्बोहाइड्रेट आपके शरीर में नहीं रहेगा तो आपके श्वसन से क्या जलेगा? प्रोटीन जलेगा। यानी आपको ऊर्जा तो मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन प्रोटीन जल के अगर आपको ऊर्जा मिल रही है तो यकीन मानिए आपके जो उत्तक हैं, टिश्यूज, वो कमजोर हो जाएंगे और तब आप वृद्ध दिखने लगेंगे जल्दी ही। इसलिए अपने प्रोटीन को बचाइए। अपने प्रोटीन को बचाने के लिए चावल, केला, दूध, पनीर इत्यादि खाते रहना चाहिए, जिससे कि हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट और थोड़ी बहुत मात्रा में वसा भी जरूरी है। आजकल जीरो फिगर का फैशन में वसा से बहुत ज़्यादा ही लोग आ, आ, दूरी बना लिए हैं, लेकिन वसा भी शरीर के लिए ज़रूरी होता है, न केवल स्वस्थ रहने के लिए बल्कि सुंदर दिखने के लिए भी। जब लोग बहुत ज़्यादा दुबले पतले हो जाते हैं तो सुंदर भी नहीं दिखते हैं। तो हम जब श्वसन करते हैं तो हमारी कोशिकाओं में वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन जलता है। जलता है तो हमें ऊष्मा मिलती है। सांस लेते हैं, हमारी सांसें गर्म होती हैं। क्यों? क्योंकि ऊष्मा कहाँ से मिल रही है? हम जब श्वसन करते हैं तो श्वसन के माध्यम से ऑक्सीजन फेफड़े में पहुंचता है, ऑक्सीजन फेफड़े से रक्त नलिकाओं में पहुंचता है, जिसका परिवहन कौन करता है? हीमोग्लोबिन करता है। हीमोग्लोबिन के माध्यम से वो ऑक्सीजन कहाँ पहुंचता है? कोशिकाओं तक पहुंचता है। कोशिकाओं में वसा, कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज का क्षय होता है। जब ये जलते हैं तो ऊष्मा उत्पन्न होती है। यही ऊष्मा हमारे जीने के लिए जरूरी है। जब इस ऊष्मा की हमारे शरीर में कमी हो जाएगी तो हम जीवित नहीं रह पाएंगे। यही रीजन है कि हम जब सांस रोक लेते हैं तो फड़फड़ाने लगते हैं। हमें लगातार ऊष्मा मिलती रहनी चाहिए। हम सांस रोक लेंगे तो क्या होगा, ऑक्सीजन कोशिकाओं तक नहीं पहुंचेगा। परिणाम स्वरूप जो भोजन संचित है, हमारी कोशिकाओं में जो भोजन संचित है उसका दहन नहीं हो पाएगा। ऑक्सीजन क्या करता है? ऑक्सीजन जलाता है, चीजों को जलाता है। ऑक्सीजन कैसी है? ऑक्सीकारक गैस है, जलाता है ये, है ना। तो ऑक्सीजन कोशिकाओं में खाद्य पदार्थ को जलाता है तो हमें ऊष्मा मिलती है। अगर हम सांस बंद कर लें तो हमारे जो खाद्य पदार्थ हैं वो जलना बंद हो जाएंगे और हमें ऊष्मा मिलनी बंद हो जाएगी और हम शीघ्र ही मौत की कगार पर पहुंच जाते हैं। यानी हमें लगातार ऊष्मा मिलनी जरूरी है, है ना, इसलिए हम सांस लेते हैं। तो प्रत्येक स्तर पर श्वसन होता है। पेड़ पौधे भी श्वसन करते हैं, शाकाहारी भी, मांसाहारी भी, सर्वाहारी भी। श्वसन द्वारा प्रत्येक पोषण स्तर में, पारिस्थितिक तंत्र के प्रत्येक पोषण स्तर में श्वसन द्वारा ऊर्जा का क्षय होता रहता है। यानी ऊर्जा यहां से यहां डायरेक्ट तो गया ही, पत्ते को शाकाहारी ने खा लिया तो शाकाहारी में ऊर्जा चली गई, शाकाहारी को मांसाहारी ने खा लिया तो मांसाहारी में ऊर्जा चली गई। लेकिन एक चीज और नोटिस करिए, पोषण स्तर, सभी पोषण स्तरों में श्वसन क्रिया हो रही है और श्वसन क्रिया द्वारा ऊष्मा का क्षय हो रहा है, ऊर्जा का क्षय हो रहा है। श्वसन क्रिया द्वारा ऊर्जा का जो क्षय होता है वो ऊष्मा के रूप में होता है। यानी उस ऊर्जा के ट्रांसफर होने से पहले ही यहां भी श्वसन द्वारा ऊर्जा का क्षय हो रहा है लगातार। जब तक ये जीवित है ऊर्जा का क्षय करेगा। ये भी जब तक जीवित है, भाई इसने अगर इसको खा लिया तो इसकी ऊर्जा चली गई कहाँ, इसकी ऊर्जा चली गई इसमें। लेकिन जब तक ये जीवित है तो श्वसन कर रहा है, श्वसन कर रहा है तो ऊर्जा का क्षय हो रहा है। ऊर्जा का क्षय ऊष्मा के रूप में हो रहा है, क्योंकि हम जब श्वसन कर क्रिया करते हैं तो हमारे कोशिकाओं से ऊष्मा निकलती है, है ना। तो इन सभी पोषण स्तरों में श्वसन क्रिया द्वारा ऊर्जा का क्षय हो रहा है जो कि ऊष्मा के रूप में हो रहा है। इसलिए प्रत्येक पोषण स्तर में श्वसन क्रिया द्वारा ऊष्मा का जो क्षय हो गया वो कहां चली गई? हमारे शरीर से जो भी ऊष्मा निकल रही है, हमारे शरीर से, हमारा शरीर गर्म होता है, हमारे शरीर से जो ऊष्मा निकली, हमारी सांसों से जो ऊष्मा निकली, सारी ऊष्मा कहाँ चली गई? वायुमंडल में चली गई। यानी इसने जो श्वसन क्रिया कर ली वो इसको नहीं मिलेगा, इसने जो भी श्वसन क्रिया करके अपने भोजन को जला दिया वो इसको नहीं मिलेगा। श्वसन क्रिया द्वारा जो ऊर्जा का क्षय होता है ऊष्मा चली जाती है अंतरिक्ष में और सॉरी वायुमंडल में, और पुनः यह ऊष्मा पारिस्थितिक तंत्र को उपलब्ध नहीं हो पाती। आप बात समझे? समझते रहिएगा। प्रत्येक पोषण स्तर में श्वसन द्वारा ऊष्मा का क्षय होता है या ऊष्मा वायुमंडल में चली जाती है, फिर से पारिस्थितिक तंत्र को उपलब्ध नहीं हो पाती। फिर भी जीव जीवित रहते हैं, लेकिन अभी भी जीवों में जैविक पदार्थ संचित है। अगर जीव जीवित हैं तो उनमें जैविक पदार्थ संचित है, अभी भी उसमें क्या है, जैविक पदार्थ है, लेकिन एक समय आएगा कि ये मर जाएंगे। ये मर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, छोटे छोटे जीवों का काम शुरू हो जाएगा। जब शेर, बाघ, चीता, हिरन, पेड़, पत्ते, पौधे जब उनकी मृत्यु हो जाती है, वो मृत हो जाते हैं, तो सूक्ष्म जीवों का काम शुरू हो जाता है, जिन्हें वियोजक जीव कहते हैं या अपघटक कहते हैं। ये वियोजक जीव या अपघटक मृत जीवों, जंतुओं और वनस्पतियों के सड़े गले भागों को वियोजित करते हैं, उन्हें सड़ा गला कर उन्हें घोल के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। यानी जो भी जंतु और वनस्पति है जब वो मृत हो जाता है, समझिएगा, जो भी जंतु वनस्पति जब वो मृत हो जाता है तो जो बैक्टीरिया और कवक होते हैं, बैक्टीरिया और कवक उनके शरीर को घोल के रूप में परिवर्तित करके उनके शरीर में जो कार्बनिक पदार्थ है, यानी वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, उनके शरीर में जो भी कार्बनिक पदार्थ होता है, वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, उसे वो घोल के रूप में ग्रहण करते हैं। क्लियर? तो वो सारी की सारी ऊर्जा अब कहां चली गई? वो सारी की सारी ऊर्जा बैक्टीरिया और कवक में पहुंच गई, क्योंकि बैक्टीरिया और कवक ने उसे घोल के रूप में चूस लिया, ग्रहण कर लिया। इसके साथ ही अब ये घोल के रूप में ग्रहण करके क्या कर रहे हैं? अपना भोजन प्राप्त कर रहे हैं। ये बैक्टीरिया क्या है? जैविक पदार्थों को घोल के रूप में जब ग्रहण कर रहे हैं तो अपना भोजन प्राप्त कर रहे हैं। यानी खाद्य श्रृंखला में भोजन का चक्र हमेशा चलता रहता है। ये पूरा का पूरा संबंध यहां से लेकर यहां तक कैसा है? ये संबंध पारिस्थितिक तंत्र में सबसे बड़ा संबंध भोजन का होता है। ये जब मर गए तो इनको घोल, इनके जैविक पदार्थों को, जैविक पदार्थ मतलब क्या होता है? कार्बनिक पदार्थ। पेड़ पौधों और जंतुओं में जो जैविक पदार्थ होता है उसे कार, वो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, है ना। क्योंकि सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण में क्या ग्लूकोज बदलता है? सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल को ग्लूकोज के रूप में परिवर्तित किया जाता है। तो ये सभी कार्बनिक पदार्थ होते हैं। जितने भी जीव जंतु वनस्पति या उनसे बने हुए वस्तुएं हैं, वनस्पतियों से बने हुए वस्तुएं, कपड़े, पर्दे, टेबल, कुर्सी, बेड, जितने भी खाद्य पदार्थ हम खाते हैं जो हमारे किचन में, वो सभी के सभी क्या हैं? कार्बनिक पदार्थ हैं। तो ये सूक्ष्म जीव कार्बनिक पदार्थों यानी जैविक पदार्थों को सरलीकरण करके उसे घोल के रूप में ग्रहण करते हैं और साथ ही एक काम और करते हैं। इस प्रक्रिया के दौरान ये क्या करते हैं? इस प्रक्रिया के दौरान ये कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का सरलीकरण करते हैं। कार्बनिक पदार्थ मतलब वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इनका सरलीकरण कर देते हैं। जो बचे हुए भाग हैं, बचे हुए वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन का सरलीकरण कर देते हैं ताकि वो मिट्टी में मिल जाते हैं, फिर से मिट्टी में मिल जाते हैं। और अकार्बनिक पदार्थों का भी सरलीकरण करते हैं। अकार्बनिक पदार्थ मतलब, सुन लीजिए अभी आगे और बताऊंगा। अकार्बनिक पदार्थ मतलब होता है हमारे शरीर में जो खनिज पदार्थ हैं, हमारे शरीर में कुछ खनिज पदार्थ भी तो होते हैं। ये पौधे, जीव जंतु, मांसाहारी, शाकाहारी में कुछ खनिज पदार्थ हैं, जैसे पोटेशियम, कैल्शियम, है ना, potassium, calcium, sodium, magnesium, phosphorus. तो ये अकार्बनिक पदार्थ हैं। तो ये जो वियोजक जीव होते हैं ये कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का सरलीकरण करते हैं जो पौधों को पुनः उपलब्ध हो पाता है। कैसे?
यानी पौधों ने जो फास्फोरस, पोटेशियम मिट्टी से लिया था, पौधों के नीचे क्या होता है? जड़ होता है। ये पौधे अपनी जड़ों से क्या लेते हैं? Phosphorus, potassium, sodium, magnesium, calcium लिया, पौधों को शाकाहारी में खा लिया तो ये सभी खनिज पदार्थ शाकाहारी में पहुंच गए, इनको मांसाहारी ने खा लिया, इन सभी को मनुष्य ने खा लिया, मतलब समझाने के लिए। तो ये जीव जंतुओं के ऊपर वाले पोषण स्तर में पहुंच जाते हैं ये खनिज पदार्थ, और जब यही जीव जंतु और वनस्पतियां मर जाते हैं तो सूक्ष्म जीव इन्हें वियोजित करके इन कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थों का सरलीकरण कर देते हैं। परिणाम स्वरूप ये potassium, sodium, calcium, magnesium, phosphorus फिर से मिट्टी में मिल जाता है, जिन्हें फिर से पौधे अपनी जड़ों से ग्रहण कर लेते हैं। आपने देखा खनिज चक्र है, यहां से ये चक्र शुरू हुआ था और यहां से आते आते ये चक्र यहां पे समाप्त हुआ। यानी जो खनिज पदार्थ पौधों ने लिया था वो उच्च स्तर के मांसाहारियों से होते हुए जब ये सभी मर गए तो सूक्ष्म जीवों द्वारा इनका सरलीकरण किया गया, अकार्बनिक पदार्थों का फिर से मिट्टी में मिला दिया गया, एक तरह से एक चक्र संपन्न हुआ। आप समझ में आया कि पारिस्थितिक तंत्र में खनिज चक्र चल रहा है, लेकिन खनिज का चक्र चलता है लेकिन ऊर्जा का चक्र नहीं चलता। ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह चक्र के रूप में होता है, कथन गलत है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है। प्रत्येक पोषण स्तर में वनस्पतियों और जीव जंतुओं द्वारा श्वसन क्रिया होती है। श्वसन क्रिया में ऊर्जा का क्षय होता है। ऊर्जा का यह क्षय ऊष्मा के रूप में होता है। यह ऊष्मा जीवों के सांसों के माध्यम से वायुमंडल में चली जाती है और तंत्र को फिर से सुलभ नहीं हो पाती। यानी ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है। फिर भी अब जब ये इनकी मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु के बाद इनके जैविक पदार्थों को कौन खा जाते हैं? बैक्टीरिया खा जाते हैं। बैक्टीरिया भी तो श्वसन करते हैं, यानी बैक्टीरिया श्वसन करते हैं तो वहां से भी ऊष्मा वायुमंडल में चली जाती है। यानी लास्ट तक, यानी सौर ऊर्जा जो हरी पत्ती वाले पौधों के माध्यम से पारिस्थितिक तंत्र में प्रवेश की थी, समझिएगा, खनिज खनिज कहाँ है? सूरज से नहीं आ रहा है, खनिज पदार्थ तो यहीं पे थे, खनिज पदार्थ यहीं पे थे और फिर से यहीं पे आ गए और पौधों को फिर से सुलभ हो गए। लेकिन सौर ऊर्जा पृथ्वी में नहीं थी। सौर ऊर्जा के प्रवेश को संभव बनाया हरी पत्ती वाले पौधों ने। प्रत्येक पोषण स्तर में श्वसन क्रिया द्वारा, ये श्वसन क्रिया केवल मांसाहारियों तक नहीं हो रही है, सूक्ष्म जीवों में भी श्वसन क्रिया हो रही है, क्योंकि इनको ये खा जाते हैं। तो प्रत्येक पोषण स्तर में श्वसन क्रिया द्वारा ऊर्जा का क्षय होता है। कौन सी ऊर्जा? जो ऊर्जा हरी पत्ती वाले पौधों ने सूर्य से प्राप्त करके संचित की थी, उस ऊर्जा का प्रत्येक पोषण स्तर में क्षय होता है। क्लियर? यह क्षय ऊष्मा के रूप में होता है। यह ऊर्जा अंतरिक्ष में चली जाती है, वायुमंडल में चली जाती है और फिर से पारिस्थितिक तंत्र को सुलभ नहीं हो पाती। इसलिए आप देख पा रहे हैं कि पारिस्थितिक तंत्र में जितनी ऊर्जा का निवेश होता है उतनी ही ऊर्जा का तंत्र से ऊष्मा के रूप में बहिर्गमन हो जाता है। ये ऊर्जा चली गई श्वसन क्रिया के माध्यम से कहाँ चली गई? वायुमंडल में। यानी तंत्र में जितनी ऊष्मा, जितनी ऊर्जा का निवेश होता है, सौर ऊर्जा के रूप में जितनी ऊर्जा का निवेश होता है उतनी ही ऊर्जा श्वसन क्रिया के माध्यम से उसका तंत्र से बहिर्गमन हो जाता है और वह ऊर्जा तंत्र को पुनः सुलभ नहीं हो पाती। इस प्रकार इस प्रकार पारिस्थितिक तंत्र में, पारिस्थितिक तंत्र का जो द्रव्यमान है स्थिर रहता है। अगर पारिस्थितिक तंत्र से ऊर्जा का बहिर्गमन न हो, श्वसन क्रिया द्वारा ऊर्जा का बहिर्गमन न हो पाए तो क्या होगा? ऊर्जा यहीं पर रह जाएगी और लगातार सौर ऊर्जा हरी पत्ती वाले पौधों द्वारा रासायनिक ऊर्जा में बदली जाएगी और बहुत ज्यादा जैवभार हो जाएगा पृथ्वी पर, बहुत ज्यादा जैवभार। इस जैवभार को संतुलित कैसे किया जाता है? श्वसन क्रिया द्वारा ऊर्जा का बहिर्गमन हो जाता है। क्लियर? इतनी बातें आपने समझा। इस प्रकार तंत्र का द्रव्यमान, पारिस्थितिक तंत्र का जो जैविक द्रव्यमान होता है, संतुलित और स्थिर बना रहता है, यानी जितनी ऊर्जा का निवेश उतने का बहिर्गमन हो जाता है। अब सभी उपभोक्ताओं को चार श्रेणियों में रखा गया है। प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, इसके अंतर्गत शाकाहारी जीवों को शामिल किया गया है। हम उपभोक्ताओं की बात कर रहे हैं। उपभोक्ता कौन है? जो प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से हरी पत्ती वाले पौधों पर निर्भर करते हैं, परपोषित उपभोक्ता। तो उपभोक्ताओं को भी चार श्रेणियों में रखा गया है। पहली श्रेणी में ऐसे शाकाहारी जीवों को रखा गया है जो प्रत्यक्ष रूप से हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादकों को खाकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। उदाहरण के लिए गाय, बकरी, हिरन, चूहा, टिड्डा, ये सभी प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता हैं। द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता के अंतर्गत उन मांसाहारी जीवों को शामिल किया गया है। द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता के अंतर्गत मांसाहारी जीवों को शामिल किया गया है जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ताओं अर्थात शाकाहारी जीवों, ये जीवों को खाते हैं, ये शाकाहारी जीवों को खाकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं, लेकिन शाकाहारी को ही खाते हैं। जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता अर्थात शाकाहारी जीवों को खाकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। उदाहरण के लिए ये ये द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता हैं, ये सभी द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता हैं। क्यों? मेढक टिड्डे को खा जाता है, बिल्ली चूहे को खा जाती है, बाज खरगोश को खा जाता है, भेड़िया हिरन को खा जाता है। और ये सभी क्या हैं? ये सभी क्या थे? प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता। ये सभी शाकाहारी जीव थे जो घास पर निर्भर थे, है ना। तो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता को खाने वाले मांसाहारी जीवों को द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता कहते हैं।
तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता। तृतीय श्रेणी के उपभोक्ताओं के अंतर्गत उच्च मांसाहारी जीवों को शामिल किया जाता है, जो अपने भोजन के लिए शाकाहारी जीवों पर भी निर्भर करते हैं और मांसाहारी जीवों पर भी निर्भर करते हैं। उच्च मांसाहारी जो प्रथम और द्वितीय दोनों श्रेणियों से भोजन प्राप्त करता है। तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता के अंतर्गत ऐसे उच्च मांसाहारी जीवों को शामिल करते हैं जो अपने भोजन के लिए शाकाहारी जीवों और मांसाहारी जीवों दोनों से भोजन प्राप्त करता है। सर्वाहारी। सर्वाहारी के अंतर्गत उन जंतुओं को, जीव जंतुओं को शामिल करते हैं जो शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी भी होते हैं, यानी शाक सब्जी फल फूल भी खाएंगे और मांस भी खाएंगे। सर्वाहारी के अंतर्गत उन जंतुओं को शामिल करते हैं जो शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी भी होते हैं, है ना। मनुष्य इसी वर्ग के अंतर्गत शामिल है। अपघटक। अपघटकों का काम तब शुरू होता है जब जीव जंतु और वनस्पतियों की मृत्यु हो जाती है, या फिर वनस्पतियों की कुछ टहनियां गिरती रहती हैं, पत्तियां गिरती रहती हैं, मृत्यु नहीं भी होती है तो वनस्पतियों के अंग गिरते रहते हैं। वनस्पतियां एक बार में मृत्यु मृत्यु नहीं होती उनकी, वनस्पतियों की मृत्यु लगातार होती रहती है। एक तरह से आप देखिए तो हर साल उनकी पत्तियां गिर जाती हैं, तो उनका जो जैव भार था बड़ी मात्रा में मिट्टी में आ जाता है। कुछ टहनियाँ सूख के गिर जाती हैं, कुछ फल फूल गिर जाते हैं, तो वनस्पतियों के जो जैविक अंश होते हैं हमेशा गिर कर मिट्टी में मिलते रहते हैं। तो अब घटकों का काम तब शुरू होता है जब जीव जंतुओं और वनस्पतियों की मृत्यु हो जाती है। इसके अंतर्गत बैक्टीरिया और कवक जैसे सूक्ष्म जीवों को शामिल करते हैं। इन्हें वियोजक जीव कहते हैं। ये क्या करते हैं कि मृत जीव जंतुओं और वनस्पतियों के सड़े गले भागों को वियोजित करते हैं। सड़ा गलाकर वियोजित वियोजित करने का मतलब होता है कि उनको जटिल कार्बनिक पदार्थ से सरल कार्बनिक पदार्थ में बदल देना। उदाहरण के लिए कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदल देना, वसा को ग्लूकोज में बदल देना, समझ रहे हैं ना आप। तो ये क्या करते हैं कि मृत वनस्पतियों और जीव जंतुओं के सड़े गले भागों को वियोजित करते हैं और जैविक पदार्थ, भाई मृत कौन हुआ है, जीव जंतु और वनस्पति, तो उनमें जैविक पदार्थ है ना, मतलब वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन। तो ये वियोजित करते हैं और जैविक पदार्थों अर्थात वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन को घोल के रूप में ग्रहण करते हैं। इस प्रकार अपना भोजन प्राप्त करते हैं। क्लियर? इसके साथ ही इस प्रक्रिया के दौरान ये जो वियोजक जीव हैं, इस प्रक्रिया के दौरान ये वियोजक जीव जटिल कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का सरलीकरण करते हैं। जटिल कार्बनिक पदार्थ मतलब वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन का सरलीकरण कर देते हैं और जटिल अकार्बनिक पदार्थ मतलब कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम इत्यादि, सोडियम इत्यादि का सरलीकरण कर देते हैं, जिससे ये पदार्थ मिट्टी में मिल जाते हैं और फिर से पौधों द्वारा उपयोग कर लिए जाते हैं और पौधों के लिए सुलभ हो जाते हैं। ये जटिल कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का सरलीकरण करते हैं।
जिन्हें पुनः हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादक प्राप्त कर लेते हैं। क्योंकि जो अपघटक होते हैं ये मृत जीवों, वनस्पतियों को खाकर पृथ्वी को साफ सुथरा रखते हैं, इसलिए इन्हें प्रकृति का मेहतर कहा जाता है, सफाई कर्मी अर्थात स्कैवेंजर्स कहा जाता है। अजैविक या भौतिक संगठक। अभी तक हमने बताया कि Ecosystem के तीन कंपोनेंट्स होते हैं, जैविक, अजैविक और ऊर्जा संगठक। हमने जैविक संगठक पढ़ लिया। जैविक संगठकों के अंतर्गत हमने उत्पादक, उपभोक्ता और संगठकों का अध्ययन किया, सॉरी अपघटकों का। जैविक संगठक के अंतर्गत हमने उत्पादक, हरी पत्ती वाले पौधे, उपभोक्ता, शाकाहारी मांसाहारी जीव और अपघटकों का अध्ययन किया। अब हम भौतिक संगठक यानी अजैविक संगठक का अध्ययन करते हैं। अजैविक संगठक के अंतर्गत तीन बातों को शामिल किया जाता है। इन तीनों को अलग अलग कर लेना जरूरी है, पता नहीं एग्जाम में किस तरह से पूछा जाएगा। तो अजैविक या भौतिक संगठक के अंतर्गत सबसे पहले मिट्टी, जल और वायु को शामिल करते हैं, यानी जो भी भौतिक चीजें जीवधारियों को घेरे हुए हैं वो सभी भौतिक संगठक के अंतर्गत हैं। मिट्टी, जल, वायु, है ना, ये सभी हमारे जीवन को, हमारी वृद्धि विकास की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र के संगठक क्यों कहा गया है? इन्हें पारिस्थितिक तंत्र का दूसरा संगठक माना गया है। क्यों? क्योंकि ये सभी जीवों की वृद्धि, विकास इत्यादि को पूरी तरह से प्रभावित करते हैं। इनके बिना वृद्धि, विकास इत्यादि संभव ही नहीं है, न जल के बिना, न वायु के बिना, न मिट्टी के बिना। मिट्टी में क्या है? खनिज पदार्थ हैं। वायु में क्या है? ऑक्सीजन है। जल में क्या है? जल जीवन है। तो ये चूंकि जीव जंतुओं और पौधों के जीवन को पूरी तरह प्रभावित करते हैं, लेकिन इनमें जीवन नहीं है, लेकिन जीवन नहीं है फिर भी चूंकि ये महत्वपूर्ण है, इसलिए इन्हें पारिस्थितिक तंत्र का भौतिक संघटक माना गया है। इसके अंतर्गत सबसे पहले मिट्टी, जलवायु को शामिल करते हैं। इसके अलावा जैविक समुदायों को जीने के लिए जो जरूरी तत्व होते हैं उन तत्वों को शामिल करते हैं। जैविक समुदायों के जीवित रहने के लिए आवश्यक तत्वों को भी पारिस्थितिक तंत्र के भौतिक संघटक में शामिल करते हैं। उदाहरण के लिए carbon dioxide, nitrogen, oxygen, hydrogen, ये तो कुछ गैसें हो गई। इसके अलावा जीवित रहने के लिए आवश्यक तत्व जो खनिज पदार्थ होते हैं, कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, है ना, कैल्शियम। इसके अंतर्गत मिट्टी, जल और वायु को शामिल करते हैं। इसके अलावा जैविक समुदायों के जीवित रहने के लिए आवश्यक तत्वों यथा carbon dioxide, nitrogen, oxygen, hydrogen, इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस इत्यादि को शामिल करते हैं। इसके अलावा जैव अजैविक या भौतिक संगठक के अंतर्गत एक चीज को और शामिल करते हैं। जब जीवों और वनस्पतियों की मृत्यु हो जाती है तो उनमें जो जैविक पदार्थ होता है, जीव और वनस्पतियों की जो मृत्यु हो जाती है तो उनमें जैविक जो पदार्थ होता है अब वो मृत हो चुका है, तो वो जैविक पदार्थ यानी वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, उन जैविक पदार्थों को भी हम भौतिक संघटक में ही शामिल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो सभी फिर कहाँ मिल जाते हैं? मिट्टी में मिल जाते हैं। और मिट्टी में मिलकर किसके लिए उपलब्ध रहते हैं?
वनस्पतियों के लिए फिर से उपलब्ध हो जाते हैं। तो इनको भी हम भौतिक संघटक के अंतर्गत ही शामिल करते हैं, क्योंकि वनस्पतियों की वृद्धि विकास को ये प्रभावित करते हैं। जितना जल और वायु प्रभावित करता है उतना ही वृद्धि विकास को ये सब चीजें भी प्रभावित करती हैं। तो मृत जीवों और वनस्पति, अच्छा, जब मिट्टी में मृत जीवों और वनस्पतियों के अवशेष मिट्टी में मिल जाते हैं और सड़ गल जाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। हम मिट्टी की उर्वरता का अनुमान इससे भी लगाते हैं कि मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा कितनी है, यानी मिट्टी में वनस्पतियों और मृत जीवों के सड़े गले अंश कितने मिले हुए हैं। जितने ही ज्यादा मिले रहेंगे उस मिट्टी को इतना उपजाऊ माना जाता है, उसे ह्यूमस कहा जाता है। क्यों? मिट्टी में आमतौर पर माना जाता है कि 10% ह्यूमस होना चाहिए, मिट्टी में 10% ह्यूमस होना चाहिए, ऐसी मिट्टी उपजाऊ मानी जाती है। ह्यूमस को क्यों इतना महत्वपूर्ण माना जाता है? क्योंकि ह्यूमस एक जैविक पदार्थ है, उसमें वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन होता है, जिसे पौधे अपनी जड़ों से एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इसके अलावा अजैविक पदार्थ के अंतर्गत मृत जीवों वनस्पतियों के कार्बनिक यौगिकों यथा वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को भी शामिल किया जाता है। कार्बनिक यौगिक, जितने भी जीव जंतु हैं या वनस्पतियां हैं, ये सभी क्या हैं? कार्बनिक यौगिक हैं। जिनमें भी वृद्धि और विकास हो रहा है, जिनमें भी जैविक वृद्धि हो रही है और जैविक विकास हो रहा है, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे, पौधों को शाकाहारी खा लिए, शाकाहारी को मांसाहारी खा लिए, जिनमें भी जैविक वृद्धि और विकास हो रहा है वो सभी जैविक पदार्थ, वो सभी जैविक पदार्थ क्या हैं? कार्बनिक यौगिक होते हैं। जितने भी खाद्य पदार्थ हम खाते हैं वो सभी पौधों से प्राप्त किए गए हैं। हम जितने भी खाद्य पदार्थ खा रहे हो, चाहे दूध हो, मांसाहारी को छोड़कर दूध हो, चाहे पनीर हो, चाहे सब्जी हो, चाहे अनाज हो, चाहे बिस्किट्स हो, ये सभी प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पौधों से ही प्राप्त होते हैं। तो चूंकि पौधे कार्बनिक पदार्थ हैं, इसलिए दूध भी कार्बनिक यौगिक है, है ना, आलू भी कार्बनिक यौगिक है, पनीर भी कार्बनिक यौगिक है। तो ये सभी वस्तुएं क्या हैं? कार्बनिक यौगिक होते हैं। जिन भी वस्तुओं को जलाने से ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिन भी वस्तु को अगर आप जला रहे हैं उनमें से अगर ऊष्मा निकल रही है तो कार्बनिक यौगिक होता है। मान लेते हैं ये टॉवेल है, ये टॉवेल कपास से बना होता है, कॉटन से बना होता है। कॉटन का पौधा सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में रासायनिक ऊर्जा को, सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में तब्दील किया, जो कॉटन का पौधा था। तो कार्बनिक यौगिक है जो कॉटन का पौधा है, उसी कॉटन के पौधे के एक भाग से ये टॉवेल बनाया गया। तो ये टॉवेल क्या है? कार्बनिक यौगिक है। इसको हम जलाएंगे तो ऊष्मा निकलेगी कि नहीं? इसको हम जलाएंगे, घर के पर्दे हो गए, बेड हो गए, लकड़ी, लकड़ियां हो गई, कुर्सी, मेज, टेबल हो गए, जिन भी वस्तुओं को कागज हो गया, कागज, जिन भी वस्तुओं को, कागज भी तो लकड़ी से प्राप्त किया जाता है, जिन भी वस्तुओं को जलाने से ऊष्मा उत्पन्न होती है वो सभी क्या होते हैं? कार्बनिक पदार्थ होते हैं, कार्बनिक यौगिक होते हैं। यहां तक कि वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ये सभी क्या है? ये सभी के सभी वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, ये सभी कार्बनिक यौगिक हैं। कार्बोहाइड्रेट का तो नाम ही कार्बन से बना है, कार्बोहाइड्रेट। तो ये सभी कार्बो, कार्बनिक यौगिक हैं। ये भी जलते हैं, इनके भी जलने से ऊष्मा उत्पन्न होती है। जब हम श्वसन क्रिया करते हैं तो हमारी कोशिकाओं में वसा, कार्बोहाइड्रेट इत्यादि जलती है, परिणामस्वरूप ऊष्मा निकलती है, गर्मी निकलती है। तो आपने समझा, वास्तव में प्रकृति, हमारी जो प्रकृति है, प्रकृति में जो कार्बन है सबसे ज्यादा रासायनिक बंध बनाता है। अणुओं, अणुओं का जो मिलन होता है ना, किसी भी तत्व के अणुओं का जो मिलन होता है, कितने तरह से वो अणुओं का मिलन हो रहा है, उसको हम रासायनिक बंध कहते हैं, उसी को हम रासायनिक यौगिक भी कहते हैं। जैसे जल क्या है, जल एक रासायनिक यौगिक है। जल क्या है, एक रासायनिक यौगिक है। जल में किन किन पदार्थों के अणु हैं? हाइड्रोजन का दो अणु है और ऑक्सीजन का एक अणु है, इसलिए जल को हम क्या कहते हैं, जल एक रासायनिक यौगिक है। उसी तरह से प्रकृति में आपने जल में देखा कि जल में ऑक्सीजन ने यौगिक बनाया है, ऑक्सीजन ने किसके साथ मिलकर यौगिक बनाया है, हाइड्रोजन के साथ। लेकिन आपसे ये सवाल पूछा जाएगा कि प्रकृति में कौन सा तत्व सबसे ज्यादा यौगिक बनाता है, तो प्रकृति में कार्बन सबसे ज्यादा यौगिक बनाता है। आप जहां भी नजर उठाकर देखें, पत्थर सीमेंट को छोड़ दीजिए, हर जगह कार्बन यौगिक ही आपको नजर आएगा। जितनी भी वस्तुएं हम खा सकते हैं या खाते हैं वो सभी कार्बनिक यौगिक है। हमारा शरीर कार्बनिक यौगिक है, मैंने जो कैप लगाई वो कार्बनिक यौगिक है, मैंने जो कपड़ा पहना वो कार्बनिक यौगिक है। तो प्रकृति में सबसे ज्यादा यौगिक बनाने वाला तत्व कार्बन होता है। यहां तक कि हीरा, हीरा भी एक कार्बनिक यौगिक होता है, ग्रेफाइट भी एक कार्बनिक यौगिक होता है। आपने मेरे साथ पारिस्थितिकी तंत्र को अच्छे से समझा। अभी आने वाले अध्यायों में पारिस्थितिक तंत्र को और इससे बेहतर से समझेंगे, लेकिन आज का अध्याय जितनी सुगमतापूर्वक आपने अगर पूरा अध्याय मेरे साथ टिक कर देखा होगा तो मैं दावे से कह सकता हूं कि पारिस्थितिक तंत्र से पूछे जाने वाले सवाल यहीं से अधिकतर आपके फंस जाएंगे। मिलते हैं अगले अध्याय में। नमस्कार।